हलो एब्रीवान वेलकम टू मैं चैनल कोमल गुजस लाइफस्टाइंड मैं हूं कोमल आज आप सोच रहोंगे इस वीडियो को देखकर कि यह जो प्रिटी सा शेड है मेरे नेल्स पे यह कौन से ब्रैंड का है इसका नंबर क्या है शेड नंबर क्या है शेड नेम क्या है तो आप बने रही है इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने वाली हूं सारा इंफॉर्मेशन इस नेल पॉलिश के बारे में और फ्रेंड्स मेरे एक रिक्वेस्ट है आपसे कि आप मेरा वीडियो प्लीज एंड तक देखेगा और अगर आपको मेरा वीडियो अच्छा नेल लैकर देखें यहां मेंशन किया गया है और अभी इस पर क्या इंफ्रमेशन दिया गया वह भी मैं आपको बता देती हूं कलर बार आर्ट इफेक्स नेल लैकर फॉर्मिला फ्रांस यहां इसका कस्टमर के नंबर वगर दिया हुआ है उसका प्राइस दिया है और इसकी नेट वॉल्यूम है 12 ml इसका मैनिफाक्ट्रिंग और एक्सपाइरी डेट भी दिया गया है देखे और यह जो शेर नेम है यह है पेपर पीच 1299 और कलर बार के नेल पॉलिश का एक खासियत है कि यह नॉन कार्सिनोजेलिक है और नॉन येल्लो इंग है मतलब यह आपके नेजल्स को येल्लो नहीं करेगा और यह जो नियल्पॉलिश है वह मैंसे फ्रेंडी है प्यिट है यह जो शेड्ट है इससे आप अप ब्लोगराफिक नियल पॉलिश भी कह सकते हैं gerek और मेटालिक भी कह लेडीज और कॉलेज के स्टुडेंट्स भी अपने नेल्स पर वैर कर सकते हैं बहुत ही प्रिटी सा शेड है यह और इसमें बहुत ही फाइन ग्लिटर्स भी है आप देख सकते हैं ओवराल यह जो नेल पॉलिश है वह काफी अच्छे क्वालिटी का है मैं आपको हाइली रिकमेंड करूंगी आप इसे परचेस कीजिए और अपने नेल्स पर लगाईए और ट्रस्ट मी आपको यह शेड बहुत अच्छा लगेगा मैंने यह जो नेल पॉलिश है इसे मॉल में कलर बार के काउंटर से परचेस किया था आप इसे ऑनलाइन भी परचेस कर सकते हैं अभी वेडिंग का सीजन चल रहा है तो मैं आपको हाइली रिकमेंड करूंगी आप इसेड को परचेस कीजिए और अपने नेल्स पर लगाईए क्योंकि यह जो शेड है यह आपके कोई भी आउट्फिट पर परफेक्टी मैच करेगा और अगर इवनिंग का फंक्शन है त इनके विशादी होने वाली है अगर उन्होंने अपने लिए कोई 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 परचेस किया होगा तो मेरी रिकमेंड को भी अपने वाइनिटी में आड करें त्रस्ट मी यह उनके कोई भी आउट्फिट पर मैच हो जाएगा इवन ब्राइड अपने वेडिंग डे पर भ लगेगा त्रस्ट मी अगर आपको यह नेल पॉलिश लंबे समय तक अपने नेल्स पर बने रखना है तो आपने क्या करना है सबसे पहले नेल्स पर एक बेस कोट लगा दीजिए कोई भी ब्रैंड का बेस कोट लगा दीजिए जिससे आप कमफरेबल हो उसे ड्राइब होने के बाद में आपने टॉप कोट से यह जो नेल पॉलिश है इसे अच्छी तरह से सील कर देना है तॉप कोट लगाने से क्या होता है यह नेल पॉलिश लंबे समय तक आपके नेल्स पर विदाउट चिप किये रहे जाएगा टिप्स से चिपिंग नहीं होगी नेल पॉलिश क टॉप कोट लगाने से और देखिए यह मैंने इसी तरह से अपने नेल्स पर लगाया है सबसे पहले बेस कोट लगाया फिर दो लेयर्स मैंने नेल पॉलिश के लगाए और फिर टॉप कोट से इसे अच्छी तरह से सील कर दिया है और इसका फिरिश देखिए कितना अच्छ प्रेटी आये हैं अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी हो तो आप इस वीडियो को आपके फ्रेंड्स में ज़रूर शेयर करें और अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगे तो आप प्लीस मेरे वीडियो के नीचे जो लाइक बटन है उसे क्लिक कीजिए और आप मेरे चैनल को भी प्लीस सब्सक्राइब कीजिए तो फिर मिलते हैं अगली वीडियो में तब तक के लिए बाई फ्रेंड्स बाई टेक केर और लव यू और